क्या आपको english पढ़ने आती है? बहुत अच्छा। बहुत सारे बच्चों को english पढ़ने आती है लेकिन english समझ में नहीं आती है, तो उनका यही कहना है कि english तो हमें आ रही है लेकिन हमें समझ में नहीं आया, उसके लिए क्या करें। और वैसे कौन से बच्चे हैं जो हिंदी और मराठी मीडियम के बच्चे हों उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। english के मीडियम के जो बच्चे होते हैं आसानी से वह समझ लेते हैं, because वह पहले से ही english पढ़ रहे हैं, पहले से ही english में है। इसकी वजह से दिक्कत होती है हमारे जो अदर मीडियम के बच्चे उनको। तो आज इसी का एक मैं सॉल्यूशन बताने वाला हूँ जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो आसानी से आपको भी english समझ में आने लगेगी। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं Mahesh Prajapati आज आपको ऐसी टिप्स बताऊंगा जिससे आपको भी english समझ में आ जाएगी और यह टिप्स आपको फॉलो करके आसानी से आप english समझ सकते हैं। देखिए, अगर आप english को जो भी सेंटेंस है प्रॉपर सही तरीके से पढ़ ले रहे हैं, उसका अगर प्रोनाउंसिएशन सही से हो रहा है तो समझिए कि आपको english पढ़ने आ गई। अब पढ़ने आ गई तो उसके लिए आपको समझना है तो आपको उसको हर वर्ड की मीनिंग आनी चाहिए। मतलब आपके पास जितना ज़्यादा बड़ा शब्दकोश, जितना बड़ा शब्द का भंडार रहेगा, उतना ही आसानी से आप english की मीनिंग को समझ सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आप अगर टेंथ क्लास में या एट या नाइन्थ क्लास में है, ट्वेल्थ किसी भी क्लास में है, जो भी सब्जेक्ट आपका english में हो उसके जो भी चैप्टर या जो भी पैराग्राफ पढ़ते हैं उसके पैराग्राफ के सारे के सारे वर्ड की मीनिंग लिख लीजिए। मीनिंग लिखने के लिए आपको चाहे तो आप प्ले स्टोर से बहुत ढेर सारे ऐसे ऐप्स मिल जाएंगे जहां पे आपको मीनिंग्स हिंदी में या जो लैंग्वेज में चाहिए उस लैंग्वेज में, अगर आपको english की मीनिंग मराठी में चाहिए तो मराठी में मिलेंगे। ऐसे बहुत ढेर सारे ऐप्स हैं, वहाँ से आप मीनिंग लिख सकते हैं और उनको याद कर सकते हैं। अगर आप मीनिंग अच्छे से लिख के याद कर लिए तो समझिए धीरे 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 ऐसे अगर आपने दस पैराग्राफ बीस पैराग्राफ किया ना, अगर अच्छे से समझ में आ गया तो आगे के आने वाले जो पैराग्राफ रहेंगे या जो भी लेसन रहेगा आपको आसानी से समझ में आने लगा। क्यों? क्योंकि आपने बहुत ढेर सारी मीनिंग्स याद कर ली। उसके लिए पहले आपको सबसे पहले बेसिक्स मीनिंग भी याद करना है, जिसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक link दिया, उस link पे जाके हमारी एक बुक डाउनलोड कर लीजिएगा। उसमें पेज नंबर ट्वेंटी से लेके आगे ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव तक I think कुछ मीनिंग से जो बेसिक्स मीनिंग जिसकी मीनिंग आपको किसी बुक में नहीं मिलेगी उसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। तो यह सारी टिप्स है जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले आपको सारी की सारी मीनिंग्स याद करनी है, बेसिक्स मीनिंग्स याद करनी है, उसके बाद आपको टेंस भी ध्यान देना है, क्योंकि जो हमारा कोई भी सेंटेंस बना होता है वह टेंस के अनुसार बना होता है। तो टेंस के लिए आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं कि किस तरह टेंस जनरेट होता है, किस तरह टेंस बनता है। और उसके साथ साथ में आप हमारी जो अदर क्लासेस के उच्चारण, हिंदी उच्चारण की, हिंदी अनुवाद की वीडियो है जो भी क्लास से है वह भी हमारे चैनल पर मिल जाएगी, तो उसको भी देख सकते हैं। तो वहाँ पर हमने ऑलरेडी किसी भी लेसन का किस तरह अर्थ बताया है वह भी आप समझ सकते हैं, उससे आपको आसानी होगी समझने के लिए। तो ये सारी टिप्स अगर फॉलो करते हैं तो आप भी english आसानी से समझ सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी हुई। वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों में जरूर शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.